Hello students, in this video we'll be reading about astronomical telescope when the final image is formed at least distance of distinct vision. इसके पिछले वीडियो में मैंने नॉर्मल एडजस्टमेंट पढ़ाया था जहां पर फाइनल इमेज इन्फिनिटी बनती है। अब यहाँ पर फाइनल इमेज आपकी 25 सेंटीमीटर दूर बन रही है आंखों से। अब देखो ये बनती कैसे। पहले टेलीस्कोप आपको पता क्या होता है, it is an astronomical instrument that is used for viewing distinct images of heavenly body such as the star है ना एक्सेट्रा। इसमें दो लेंस होते हैं, आपका पहला ऑब्जेक्टिव है जो ऑब्जेक्ट के करीब होता है और आपके आंखों के करीब होता है आई पीस। ऑब्जेक्टिव का अपर्चर और फोकल लेंथ हाई होता है या ग्रेटर होता है as compare to the aperture and focal length of the eye piece. Object आपकी हेवनली बॉडीज कहाँ पे होती हैं, बहुत दूर, मतलब दे आर एट इन्फिनिटी। इसकी बस आप वर्किंग समझ लो, एक बार आप वर्किंग समझ जाओगे आपसे तुरंत बन जाएगा। और डायग्राम याद कर लेना क्योंकि आपने टेलीस्कोप खोल के अंदर से देखा तो है नहीं, तो प्लीज़ मेमोराइज द डायग्राम। इसलिए मैंने डायग्राम कॉपी पेस्ट कर दिया, ठीक है। आपको अगर डायग्राम बन गया तो आपसे टेलीस्कोप यूं चुटकियों बन जाएगा। दो लाइन का डेरिवेशन है। देखो यहाँ पे कैसे करना है इसको। सबसे पहले the object is at infinity. When the object is at infinity image is formed at focus. तो ये ऑब्जेक्टिव लेंस है, तो इसकी फाइनल इमेज कहाँ फॉर्म होगी बेटा, ऑब्जेक्टिव के फोकस पे। देखो यहाँ पे एफ नॉट लिखा भी है। तो the final image is formed at the focus of the objective lens, ठीक है। इसको अभी थोड़ा मैं बड़ा कर देता हूँ। ये, ये फाइनल इमेज फॉर्म हो गई। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि जो इमेज है वो इन्फिनिटी पे ना बने, कहीं आई से हल्का दूर बने। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसके लिए using the rack and pinion arrangement, जिससे अपन आई पीस को आगे पीछे करते हैं, मैं आई पीस को ऐसा सेट करूंगा कि जो ऑब्जेक्टिव की इमेज बनी है ऑब्जेक्टिव के फोकस पे, ठीक, वो इमेज इसके ऑप्टिकल सेंटर, ये जो इसका ऑप्टिकल सेंटर है, और आई, आई पीस के फोकल लेंथ के बीच में आ जाए। ऐसा मैं करूंगा, है ना। अब आपको पता है when the object is in between optical centre and focus, image is formed, it is like in front of the lens, it is virtual, erect and enlarge, है ना। तो अगर आपने थोड़ा सा भी क्लास टेंथ पढ़ा हुआ है तो मैं आपको डायग्राम यहाँ पे दिखाता हूँ, यहाँ पे क्या हो रहा है, जो लास्ट वाला केस हो रहा है, ये देखो, ये वाला डायग्राम यहाँ पे काम आ रहा है बेटा, दिस वन पढ़ा है ना आपने, ये वाला यहाँ दिखा देता हूँ। When the object is placed between focus and optical center, है ना, अ रे ऑफ लाइट, देखो दो रे ऑफ लाइट चाहिए होती हैं, तो ray of light travelling parallel to principal axis after refraction will pass through focus, ray of light passing through optical centre will travel undeviated. अब यहाँ पर ये दोनों रे ऑफ लाइट क्या हो रही हैं, एक दूसरे से दूर जा रही हैं। तो अगर मैं इसको यहाँ से देखूँगा, ये ऐसे, ये मैं देख रहा हूँ, ये मेरी शक्ल है मस्त सुंदर। तो if I am looking at both of them, तो मुझे कहीं लगेगा अच्छा ना मुझे रिफ्लेक्शन पता है ना मुझे रिफ्रैक्शन, मुझे कुछ नहीं पता। मुझे क्या पता है, light always travels in a straight line. तो मुझे लगेगा ये रे ऑफ लाइट कहीं यहाँ दूर से आ रही है और ये रे ऑफ लाइट कभी यहाँ दूर से आ रही है। इधर ये दोनों मीट नहीं करेंगे क्योंकि ये डाइवर्जिंग है और आपकी फाइनल एक वर्चुअल इमेज यहाँ पे बन जाती है। वही चीज़ अब मैं इसको हटा रहा हूँ, वही चीज़ मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, ठीक है। The same thing I am doing in astronomical telescope when I am shifting the eyepiece, और मैं इस ऑब्जेक्टिव की फाइनल इमेज को आई पीस और आई पीस को ऑप्टिकल सेंटर और आई पीस के फोकस के बीच में ला रहा हूँ, तो मैं इसी डायग्राम का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो क्या होता है बेटा, एक वर्चुअल इमेज फॉर्म होती है at least distance of distinct vision. अपन उसको ऐसा सेट करते हैं। तो ये डिफरेंस है between normal adjustment and when the final image is formed at least distance of distinct vision. और इसका इस्तेमाल क्यों करते हैं, क्योंकि उसमें मुझे मैग्निफिकेशन ज़्यादा मिलेगा और मैक्सिमम मिलेगा। अभी अपन देखते हैं कैसे मिलेगा, ठीक है। अब इसका अपन डेरिवेशन करते हैं। क्लियर है इतना आई थिंक, है ना। कोई डाउट हो तो you can ask me in the comment section, ठीक है, वो उसी के लिए बना है। चलो ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पे कैसे करना है इसको। सबसे पहले let's market each and every thing, ठीक। ये देखो, ये अल्फा है, इसको आप मान लो ये इसका ऑप्टिकल सेंटर है सी वन, ये इसका ऑप्टिकल सेंटर है सी टू, ये इमेज है ए डैश, और यहाँ पर यहाँ एफ नॉट बना है, यहाँ पर इमेज का दूसरा पॉइंट है बी डैश, उसका फुट है, ठीक। इतना क्लियर है आपको। अब ये मान लो आपकी इमेज बनी है, ये आपकी इमेज फाइनल इमेज है, तो ये है A double dash and this is, मेरे लैपटॉप की बैटरी खत्म हो रही है, एक minute, B double dash, just wait a minute, लगा दिया। तो ये फाइनल इमेज है ए डबल डैश और बी डबल डैश, ओके। इतना क्लियर है आपको। अब चलो अब सी अब से डेरिवेशन करते हैं। सबसे पहले अपन आते हैं कि what is magnifying power of telescope, ठीक, in least distance of distinct vision का एडजस्टमेंट। इसको मैग्नीफाइंग पावर बोलते हैं या एंगुलर मैग्निफिकेशन भी बोलते हैं। तो कैसे डिफाइन करना है? It is defined as the ratio of angle subtended at the eye by the final image. अच्छा, अब फाइनल इमेज कहाँ बन रही है? अब यहाँ पे वर्ड आपको ऐड करना पड़ेगा at least distance of distinct vision.
to the angle subtended at the eye by the object, और ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, which is present at infinity when seen directly. हम सीधे ऑब्जेक्ट को देखते हैं। तो फिर से एक बार सुन लो कैसे डिफाइन करते हैं magnifying power. It is defined as the angle subtended by the image formed at least distance of distinct vision to the angle subtended by the object, और ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, infinity when seen directly. तो जब डायरेक्टली देखते हैं, अगर मैं यहाँ पे आंख को रख दूंगा तो एंगल अल्फा ही बनेगा डायरेक्टली देखने में, ठीक है। तो अब एम क्या हो गया बेटा, एम हो गया यहाँ सॉरी बीटा बाई अल्फा, ठीक। उसके बाद आपको क्या पता है कि इसके बाद आप लिख देना the angles are very small since, है ना, आप लिख देना alpha comma beta are very small angle, ठीक। देखो जितना आप एक्सप्लेन करोगे ना उतने आपको नंबर मिलेंगे। तो अगर अल्फा बीटा स्मॉल एंगल है तो alpha is almost equivalent to tan alpha and beta is almost equivalent to tan beta. तो m का अब नया फॉर्मूला क्या हो गया, tan beta upon tan alpha. अब मेरे को एक बार tan बीटा निकालना है और मेरे को एक बार tan अल्फा निकालना है, ठीक। बाकी चीज़ें देखो डायग्राम में दी हैं। ये जो यहाँ से डिस्टेंस है सी वन से लेकर एफ नॉट, ये एफ नॉट तक, ये आपका फोकल लेंथ है। ये जो डिस्टेंस है एफ नॉट से लेकर सी टू तक, ये क्या है, इमेज का distance from the eye piece, ठीक। ये जो डिस्टेंस है ये सी टू से लेकर जहां आपकी फाइनल इमेज बनी, ये डी है, और ये क्या है, V E, that is distance of the image from the eye piece. U E क्या है, distance of the object from the eye piece. तो इसका जो फाइनल इमेज है ए डैश बी डैश, ये आई पीस के लिए ऑब्जेक्ट की तरह काम करता है। और ये जो डिस्टेंस है सी टू से लेकर एफ ई आपका focal length of eye piece है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब टैन बीटा और टैन अल्फा मुझे निकालना है। टैन अल्फा के लिए मैं कौन सा ट्राइंगल लूंगा, C one A dash B dash, ठीक है। तो पहले मैं लिखूंगा in triangle, in triangle C one A dash B dash, A dash है सॉरी, ठीक है, ए डैश बी डैश, ये नीचे नहीं आएगा सॉरी। आप लगाओ, क्या लगाओगे, टैन अल्फा। ये अल्फा है, ये परपेंडिकुलर हो गया ए डैश बी डैश, अपॉन बेस क्या हो गया आपका, C dash B dash, C dash B dash. अब ध्यान देना, ठीक, अब बहुत सारे बच्चे यहीं पे गलती कर जाते हैं। फिर से ध्यान देना कि जब मैं बीटा लूँगा तो फिर मैं कौन सा ट्राइंगल लूँगा बीटा के लिए, ए डैश बी डैश और सी टू। कई सारे बच्चे कौन सा ले लेते हैं, A double dash B double dash और सी टू। उसको नहीं लेना है आपको, A dash B dash C two ही लेना है, ठीक है। कई बच्चों को लगता है नहीं सर हमको उसको लेना है, ऐसा नहीं करना है। फिर आप लोगे A dash B dash C two, तो टैन बीटा आपको कितना मिलेगा, tan beta will be equal to perpendicular हो गया ए डैश बी डैश, क्योंकि मुझे ए डैश बी डैश को एलिमिनेट करना है ना यार, ये आपको कॉमन सेंस होना चाहिए, upon C two B dash, ठीक। अब अगर मैं इन वैल्यूज़ को यहाँ पे पुट कर दूँ टैन बीटा और टैन अल्फा की जगह, चलो यहाँ कर देता हूँ मैं, m इज इक्वल टू, ठीक है, पुट कर रहा हूँ, टैन बीटा कितना है, A dash B dash upon C two B dash multiplied by tan alpha कितना है, ए डैश बी डैश, और ये कहाँ चला आएगा, सी वन बी वन ऊपर। एक मिनट, सी वन नहीं बी वन है, सी वन और बी डैश है बेटा, ठीक है, सॉरी ये बी डैश है, कंफ्यूज मत होना, B dash, I am sorry, C one B dash. ये देखो कितना डैश और वन में कितना कंफ्यूजन होता है, आई एम सॉरी। ये A dash B dash cancel, आपका मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला यहाँ पे आ गया C one B dash upon C two B one. ये भी बी वन नहीं है, ये भी बी डैश है। अरे यार हमेशा ना पिछला स्टेप देख के अगला स्टेप लिखते हैं, ठीक है। देखो मैं नहीं कर रहा तो यहाँ से मेरी गलती हो रही है, वहाँ पे आपके नंबर कड़े आएँगे, ठीक। अब यहाँ देखो C one B dash, C one B dash ये किसके बराबर है, focal length of objective upon C two B dash, ये है सी टू और ये है बी डैश, ये क्या है, distance of the object from eyepiece. अच्छा, इसको मैं लेफ्ट हैंड साइड लाइट इस तरफ जा रही है और all distance are measure from optical centre, तो मैं इसको मेजर करने के लिए इस तरफ जा रहा हूँ, तो ये मैं क्या लूँगा, माइनस यू ई, ठीक, क्लियर है ये चीज़। अब आगे बढ़ते हैं, अब मुझे यू ई की वैल्यू निकालनी है। अब यू ई की वैल्यू मैं कैसे निकालूंगा, यूजिंग लेंस फॉर्मूला, ठीक। तो I will apply the lens formula. क्या है लेंस फॉर्मूला, यहाँ देखो one by F is equal to one by V minus one by U. अब देखो बेटा यहाँ ध्यान से, अगर मैं यू ई ले रहा हूँ तो सबसे पहले मैं फोकल लेंथ किसका लूँगा, फोकल लेंथ मैं लूँगा आपके आई पीस का। आई पीस का फोकल लेंथ कितना है, यहाँ पे मैंने लिख दिया एफ ई। इसका जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है वो मैंने कितना मान लिया, वी ई, और इमेज का डिस्टेंस क्या मान लिया, यू ई। अब ध्यान रखना ये जो फोकल लेंथ है, फोकल लेंथ तो पॉजिटिव है तो मैं प्लस एफ ई लूँगा। ये जो इमेज का डिस्टेंस है वी ई, ये तो मैं यहाँ से इस तरफ जा रहा हूँ ना, लाइट आपकी इस तरफ जा रही है, और इसको मेजर करने के लिए मैं ऑप्टिकल सेंटर से लेफ्ट हैंड साइड जा रहा हूँ। तो ये जो वी ई कितना बना है, इमेज कहाँ बनी है, At Least Distance, इसको मैं क्या लूँगा, माइनस डी, ये चीज़ ध्यान रखना। और यू ई है ना, अगर मैं यू ई की बात करूँ तो यू ई तो मैं यू ई रहने देता हूँ क्योंकि मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है। बट फिर से एक चीज़ ध्यान देना है, आपको साइन के साथ लेना है। तो यू ई मैं किधर मेजर कर रहा हूँ, सी टू से लेकर बी डैश तक, तो यू ई को मैं लूँगा माइनस यू ई। अब ये वैल्यूज़ मैं पुट कर दूंगा इस फॉर्मूले में, तो ये आ गया one upon F E plus में is equal to one upon minus D minus one upon minus U E, minus minus क्या हो गया, प्लस, तो ये बचा वन अपॉन एफ ई, ये इधर आएगा तो हो जाएगा plus one upon D is equal to minus minus plus हो गया था वन अपॉन यू ई, ठीक, इतना आ गया। अब आप यहाँ से एफ ई कॉमन ले लो, ठीक है, ये थोड़ा रटने वाला भी स्टेप है, आपको एफ ई कॉमन ले लेना है। एफ ई आपने कॉमन ले लिया वन अपॉन एफ ई, तो ये बचा वन प्लस, यहाँ क्या बचेगा, एफ ई बाई डी। ऐसा क्यों बचा बेटा, ऐसा इसलिए बचा क्योंकि जब आप वापस मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वही चीज़ मिल जाए, तो वापस मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ वन अपॉन एफ ई मिल जाएगा, एफ ई से एफ ई कट जाएगा, यहाँ वन बाई डी मिल जाएगा। अब आपको यू ई की वैल्यू मिल गई है, ठीक। आपका फाइनल फॉर्मूला क्या है मैग्निफिकेशन का, ये आया है, ठीक, यहाँ मैं लिख रहा हूँ, देखो एम का जो आपका फाइनल फॉर्मूला था वो था F naught upon minus U E. Put करो वैल्यू एफ नॉट अपॉन, अब एक चीज़ ध्यान रखना, ये वन अपॉन यू ई की वैल्यू आपको ऑलरेडी दी है, है ना, तो ठीक है, वन अपॉन यू ई आपको ऑलरेडी दिया है, तो ये जो वैल्यू है ना, ये कैसा हो जाएगा, ये हो जाएगा वन अपॉन यू ई आपको दिया है पूरा, तो कहने का मतलब ये चीज़ इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगी, कंफ्यूज मत होना। तो ये हो जाएगा one upon F E bracket में one plus F E upon D. तो क्या हो जाएगा एम का फॉर्मूला, एम का फॉर्मूला हो जाएगा F naught upon F E bracket में one plus F E by D.
This is the formula. अच्छा सॉरी मैं माइनस साइन खा गया, माइनस साइन भी रहेगा यहाँ, ठीक है, माइनस साइन खा गया मैं, ये माइनस साइन। तो this is the final formula of magnification produced by an astronomical telescope when the image is formed at least distance of distinct vision. ठीक, अब इसमें अगर किसी ने कहा कि find the length of the telescope, तो आप यहाँ पे आओ ऊपर, लेंथ किसके बराबर होगा, ये हो गया एफ नॉट, ठीक, और ये हो गया यू ई, तो फाइनल लेंथ कितना आएगा, final length will be equal to F naught plus U E, ठीक है। अब सुन लो, क्योंकि मुझे लेंथ निकालना है, मेरी बात सुनना, तो मुझे कुछ भी नेगेटिव पुट नहीं करना है, ठीक। तो आपको देखो यहाँ से you one upon U E की वैल्यू आपको पता है, तो यू ई कितना हो जाएगा, उस ये जो वैल्यू आपको ये वैल्यू की याद रखना, ठीक है। तो कई बार क्वेश्चन आता है what is length of the telescope, तो एक बार आप यू ई निकाल लेना, एफ नॉट आपको दिया रहेगा उसमें ऐड कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। तो I hope this question is clear to you काफ़ी हद तक, और अगर कोई डाउट हो तो please do comment in the comment section. और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं बता रहा था, इस केस में जो मैग्निफिकेशन है बेटा वो मैक्सिमम आता है, नॉर्मल एडजस्टमेंट में मिनिमम आता है और इस केस में मैक्सिमम आता है। मैग्निफिकेशन नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब जो फाइनल इमेज है वो रियल, मतलब वो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बन रही है और ऑब्जेक्ट कहाँ है, ऊपर। ऑल दो वर्चुअल है लेकिन the final image is form below the principal axis, मतलब उल्टी दिखाई देगी आपको, इन्वर्टेड दिखाई देगी, ठीक है।